हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे CUET domain specific subject पे और सब्जेक्ट है political science. तो इसके हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे। एनसीईआरटी की जो आपकी फर्स्ट बुक है, वर्ल्ड वाली बुक, इसका Chapter - 4 देखने वाले हैं। और मेरा नाम है सत्येंद्र प्रताप। आपको कुछ डाउट हो, कुछ पूछना हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। Eklavya Study Point या मेरा यूज़र नेम है। और माफ़ी चाहता हूँ अभी मैं बिजी हूँ, पर मैं टाइम निकाल के आपको रिप्लाई करने का प्रयास करूँगा। देखिए, Chapter आपका फोर्थ है और Chapter का पुराना नाम एनसीईआरटी वाला नाम देखोगे तो वो है सत्ता के वैकल्पिक केंद्र। नए नाम को देखें तो alternative centre of economic and political power, इस नाम से हम जान सकते हैं इस Chapter को। ठीक है, कंटेंट लगभग सेम है, कोई ऐसी खास नई चीज़ नहीं है इसके अंदर, लेकिन आपको एनसीईआरटी में जो दिया है वो पूरा आना चाहिए। CUET में कहीं से भी कोई भी क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपको टेलीग्राम ग्रुप के बारे में बता दूं, CUETESP नाम से ग्रुप बनाया हुआ है टेलीग्राम पे, उसे ज्वाइन कर लीजिए तो वहाँ पे आपको सारी अपडेट मिल जाएगी। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि चीन में मुक्त द्वार की नीति कब और किसके द्वारा अपनाई गई थी, ठीक है, या फिर इसका नेतृत्व जो था वो किसके द्वारा किया गया था। तो देंग शियाओपिंग थे और 1978 में, यानी सी ऑप्शन आपका यहाँ पे जो है वो सही है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि दूसरे विश्व युद्ध के बाद अमेरिका ने यूरोप के देशों की आर्थिक मदद की, इसे किस नाम से जाना जाता है? तो इसको मार्शल योजना के नाम से जानते हैं, यानी बी ऑप्शन आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीसरा आपके सामने है कि यूरोपीय आर्थिक सहयोग संगठन की स्थापना कब हुई थी, कब हुई थी? तो एक बार ऑप्शन को ध्यान से देखिए आप, 1945, 48, 57, 92। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका 1948, यानी कि बी ऑप्शन आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि यूरोपीय परिषद जो है इसका गठन कब हुआ था, यूरोपीय परिषद कब बना था? तो ये हो जाएगा आपका, अ, 1949। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 5, निम्न में से किस संगठन के पास अपना झंडा, अपना गान और अपना स्थापना दिवस और अपनी मुद्रा है? तो जो यूरोपीय संघ है इसके पास अपना राष्ट्रीय गान है, इसके पास अपना झंडा है, इसके पास अपना स्थापना दिवस है और इसके पास अपनी मुद्रा यूरो है। ठीक है, तो बी ऑप्शन आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 6 आपके सामने कि यूरोपीय संघ की स्थापना कब हुई थी? तो ये 1992 में बना था। अब एनसीईआरटी का अकॉर्डिंग बता रहा हूँ, गूगल वगैरह पे मत जाना, एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग आपको 1992 लिखना है, ठीक है, पेपर में आए तो। क्वेश्चन नंबर 7, दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी सेना जो है वो किसके पास है? अब ये संगठन आपके सामने दे रखे हैं, ठीक है, ये अमेरिका दे रखा है यहाँ पे, अमेरिका तो देश है, यहाँ पे आसियान संगठन दे दिया, यूरोपीय संघ दे दिया। तो अब आपको ये पहचानना है कि दूसरी सेना सबसे बड़ी किसके पास है, तो यूरोपीय संघ के पास है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, पूछा जा सकता है।
मॉस्ट्रिट संधि जो थी उसको और यूरो मुद्रा को मानने से इनकार कर दिया था, तो किसने करा था? देखो डेनमार्क ने भी कर दिया था इनकार, स्वीडन ने भी कर दिया था, तो आंसर अपना हो जाएगा सी, यानी ए और बी दोनों। ब्रिक्स में शामिल होने वाले आखिरी देश का नाम बताओ। देखो ब्रिक्स जो है ये संगठन, इसको ऐसे बोला जाता है बी आर आई सी, ठीक है, एस। तो इसमें कौन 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 से देश है? बी से ब्राजील, आर से रसिया, आई से इंडिया, सी से चाइना और एस से क्या हो जाएगा? South Africa. तो पहले ये ब्रिक होता था, यानी पहले ये केवल बी आर आई सी चार देशों का संगठन था जिसमें ब्राजील, रसिया, इंडिया, चाइना होते थे, लेकिन बाद में एक और देश जुड़ गया एस। एस से क्या है यहाँ पे? साउथ अफ्रीका, यानी दक्षिण अफ्रीका। तो अपना यहाँ पे क्या आंसर हो जाएगा? ब्रिक्स में इसमें शामिल होने वाला जो आखिरी देश है एस से, वो क्या है? दक्षिण अफ्रीका। आसियान की स्थापना हुई थी 1967 में, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। आसियान की स्थापना कौन से घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर करके हुई थी? तो बैंकॉक घोषणा पत्र जो था इस पर हस्ताक्षर किए थे, उसके बाद आसियान की स्थापना कर दी गई थी। और आसियान की जब स्थापना हुई थी तब इसमें कितने सदस्य देश थे? पांच सदस्य देश थे, ठीक है, स्थापना के समय। लेकिन बाद में पांच देश और जुड़ गए थे तो टोटल दस हो गए थे। तो यहाँ पे अब ये भी पूछ सकते हैं कि वो पांच देश जो स्थापना के समय में थे वो कौन से थे, तो आपको नाम याद रखना है Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तेरह है कि यूरोपीय संघ ने कब एक साझा संविधान, ठीक है, एक संविधान बनाने की कोशिश की थी, लेकिन ये क्या था, यूरोपीय संघ इसमें असफल हो गया था। तो ये आंसर हो जाएगा इसका 2003 में ऐसा प्रयास किया था लेकिन असफल रहा। क्वेश्चन नंबर चौदह है कि निम्न में से कौन सा संगठन दुनिया में सबसे तेज रफ्तार से आर्थिक तरक्की करने वाला संगठन है? तो आसियान इंपॉर्टेंट है। आसियान जो है एक छोटी अर्थव्यवस्था वाला संगठन है, लेकिन इसकी जो रफ्तार है विकास की वो सबसे तेज है। आसियान क्षेत्रीय मंच की स्थापना कब हुई थी? देखो बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, तो क्षेत्रीय मंच और आसियान को एक समझ बैठते हैं। आसियान की स्थापना पूछे तो 1967 लगाना है, लेकिन अगर क्षेत्रीय मंच की स्थापना पूछे तो 1994 लगाना है। इंपॉर्टेंट है, कंफ्यूज नहीं होना, याद रखना है। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से किसकी <clears throat> किसकी विकास दर सबसे तेज है? क्वेश्चन नंबर 16, तो आसियान की। क्वेश्चन नंबर 17 है कि आसियान आर्थिक समुदाय का उद्देश्य क्या है? ठीक है, तो इसका उद्देश्य है आर्थिक विकास करना, साझा बाजार बनाना, ठीक है। कंबोडिया का जो टकराव था उसको किसने समाप्त किया? तो ये आसियान ने समाप्त किया बातचीत के जरिए, तो ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 19 है कि भारत ने किन दो आसियान सदस्य देशों से मुक्त व्यापार समझौता किया था? तो भारत ने थाईलैंड और सिंगापुर इन दो देशों से किया था, ठीक है। लेकिन इसमें एक तीसरा देश भी जुड़ चुका है जो कि है मलेशिया। तो पेपर में हो सकता है आपसे पूछ लें, तो ये तीनों आपको याद रखना है, थाईलैंड, सिंगापुर और मलेशिया बाद में ऐड हुआ है तो मलेशिया भी हो जाएगा। पुरानी अगर आपके पास ओल्ड एनसीईआरटी है तो उसमें केवल थाईलैंड और सिंगापुर मिलेगा, अगर आपने नई एनसीईआरटी ले रखी है तो उसमें मलेशिया भी मिलेगा, तो ये भी ध्यान रखना।
भारत ने पूरब की ओर चलो की नीति जो थी वो कब अपनाई थी? ठीक है, क्वेश्चन नंबर 20, तो 1991 में, यानी कि बी ऑप्शन हो जाएगा 1991। अगला क्वेश्चन है कि अनुमान लगाया जाता है कि 2040 तक दुनिया की सबसे बड़ी आर्थिक शक्ति से आगे निकल जाएगा कौन सा देश? तो चीन को देखकर ऐसा अनुमान लगाया जाता है, ठीक है। बाईसवां क्वेश्चन है कि चीन की क्रांति कब हुई थी? ये उन्नीस सौ उनचास में हुई थी, यानी 1949 में हुई थी। चीन ने कब और किसके किससे अपने संबंध बनाकर राजनीतिक एकांतवास खत्म किया? देखिए पहले क्या होता था, चीन जो था व्यापार वगैरह नहीं करता था किसी से, ठीक है, लेकिन बाद में 1972 में अगर हम बात करें अमेरिका से इसने अपना संबंध बनाए और मतलब अपने संबंध अच्छे करे, ठीक है, और मुक्त व्यापार शुरू कर दिया था, व्यापार वगैरह बढ़ाया जिससे कि इन्हें फायदा भी मिला। चीन के किस प्रधानमंत्री ने चार क्षेत्रों में आधुनिकीकरण का प्रस्ताव रखा? क्वेश्चन नंबर 24, तो ये हो जाएगा चाउ एन लाई। तो वो चार आधुनिकीकरण के क्षेत्र कौन से थे? तो उद्योग भी है उसमें, कृषि भी है, विज्ञान और प्रौद्योगिकी भी है और सेना भी है। तो यानी कि आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। चीन ने खेती का निजीकरण कब किया था? क्वेश्चन नंबर 26 ध्यान से देखो, तो 1982 में करा था खेती का निजीकरण, ठीक है। और अगला क्वेश्चन है कि उद्योगों का निजीकरण कब करा था, ये भी आपको याद रखना है। तो उन्नीस सौ अंठानवे में, यानी 1998 में करा था उद्योग का निजीकरण, ठीक है, ये याद रखना है। सेज का फुल फॉर्म क्या है? तो इसको बोला जाता है स्पेशल इकोनॉमिक जोन, ठीक है, ध्यान से देखो, स्पेशल इकोनॉमिक जोन। चीन ने भारत पर आक्रमण कब किया था? तो 1962 की घटना है ये, उन्नीस सौ बासठ। दिसंबर 1988 में किस भारतीय प्रधानमंत्री ने चीन का दौरा किया था? तो भारत से राजीव गांधी जो थे इन्होंने दौरा किया था। चीन के किस राष्ट्रपति ने 2014 में भारत का दौरा किया? तो शी जिनपिंग जो थे इन्होंने दौरा किया, ठीक है। इसके बाद है कि एशिया का ऐसा कौन सा अकेला देश है जो ग्रुप सेवन में शामिल हो रखा है? तो जापान है एशिया का इकलौता ऐसा देश जो ग्रुप सेवन का सदस्य है। परमाणु बम झेलने वाला, विभीषिका झेलने वाला एकमात्र देश कौन है? जापान। जापान के दो शहर हिरोशिमा और नागासाकी पे हमला हुआ था। 2015 में किस भारतीय प्रधानमंत्री ने चीन का दौरा किया था? तो वो किया था नरेंद्र मोदी जी ने, ठीक है। ये 2014 में प्राइम मिनिस्टर बने थे और 15 में इन्होंने वहाँ का दौरा किया था। तो क्वेश्चन नंबर 34 का हो जाएगा नरेंद्र मोदी। तो यहाँ पे हमारा जो वीडियो है आज का खत्म हो जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस चैप्टर से जो बनते हैं आपको बता दिए हैं और आपको सभी के सभी क्वेश्चन बहुत अच्छे तरीके से याद कर लेने हैं, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग सभी को। जय हिंद, जय भारत।